एक अच्छी और सफल शादी के लिए लड़का और लड़की दोनों की उमर में कितना फरक होना चाहिए? बहुत common question है क्योंकि आजकल शादियों में एज माइने नहीं रखती है तो शुरू करते हैं सबसे पहले जानेंगे कि usually जैसे हम पुराने टाइम्स में देखते आए हैं या जैसे भी हमारी cultures exist करते हैं उसमें male की age को appropriately बड़ा रखा जाता है क्योंकि घर का जो decision maker है या head of the family है वो male होता है जिसको financially, maybe हमारे लिए resources या livelihood earn करने की जिम्मेदारी होती है तो वो जितना समझदार होगा उतना manage करना असान हो जाता है लड़की की age probably कम assume करी जाती है ताकि वो young हो दोनों का जो balance है वो बना रहे और वो उतना ही अच्छे तरीके से family को handle कर पाए बट आजकल ये criteria's काम नहीं करते हैं आजकल equivalent age भी help करती है आजकल ऐसे बहुत सारे Bollywood industries में examples है हमारे आसपास ही examples है जहां लड़कियों की age जादा है और लड़कों की कम है moreover ऐसा भी psychology study में पाए जया है कि लड़के अपनी उमर से बड़ी महिलाओं को जल्दी पसंद कर लेते हैं कि अपनी उमर से काफी बड़े पुरुष पसंद आते हैं या यंगर मेल्स पसंद आते हैं क्योंकि it all depends on आप कितना dominant role play करते हो अगर आप actually उमर से जादा समझधार हो तो आपको ऐसा partner choose करना है जो आप से जादा dominant ना हो नहीं तो marriage में clashes शुरू हो जाएंगे और आपको लगता है मैं innocent हूँ अभी मैं इन चीजों में नहीं हूँ ऐसे मैं अगर आपको dominant financially earning female मिलती है तो definitely you can look for a marriage later इसमें फिर clashes होने के chances नहीं रहते हैं अगर आप दोनों ही बहुत यंग हो आप दोनों ही बहुत जादा dedicated हो तो फिर थोड़े से clashes marriage की relationship में बढ़ जाते हैं वैसे एक average age का difference हम two to five years लेके चलते हैं लड़का और लड़की की age में जिसमें लड़का prominently बढ़ा हो पर आजकल ऐसे कोई भी सेनारियो उसकाम नहीं करते हैं जब तक आप आपस में understanding develop करते हैं या नहीं आशा करते हूं मेरी वीडियो अपके doubts को clear कर पाए है ऐसा और कोई पी doubt है आपकी शादी ऐसे हुई है जिसमें age gap different रहा लेकिन आप बहुत अच्छे से उसको लेके चल रहे हैं मुझे comment section में जरूर बताएंगे